अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to Ayesha Medical Education. आज इस वीडियो में हम लोग स्टडी करने जा रहे हैं comparison of the right and the left atrium. हमारे पास जो है वो atria, right atrium and left atrium, हम उसका कंपैरिजन करेंगे। हमारे पास जो एट्रिया का स्ट्रक्चर होता है, इंटरनल और एक्सटर्नल फीचर्स हमने स्टडी किए हैं, वो काफ़ी हद तक सेम होता है, ठीक है। सो उनमें कुछ डिफरेंस है, हम वो देखेंगे। एमसीक्यूज पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये हमारे पास इंपॉर्टेंट है। सो सबसे पहले देख लेते हैं right atrium को। Right atrium में क्या है, it receive venous blood of body, ठीक है। ये क्या करता है, सबसे पहले जो ब्लड आता है ना हमारे पास पूरी बॉडी से कलेक्ट करके, वो right atrium में ही आता है। Right side of the heart contains deoxygenated blood. So superior and inferior vena cava जो है वो हमारे पास डीऑक्सीजनेटेड ब्लड बॉडी से कलेक्ट करके किस में डाल देते हैं, इन right atrium. सो ये बॉडी से वीनस ब्लड कलेक्ट करके अपने अंदर रखता है, ठीक है। सो left atrium क्या करता है, it receive oxygenated blood from lungs. ये लंग्स से ब्लड कैरी करके, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करके अपने अंदर रखता है, ठीक है। Then फिर वेंट्रिकल्स के अंदर जाता है। उसके बाद क्या होगा, pushes blood to right ventricle through tricuspid valve. Atria के नीचे हमारे पास क्या होते हैं, वेंट्रिकल होते हैं। सो right atrium के नीचे क्या होगा, राइट वेंट्रिकल होगा। Right atrium वही वीनस ब्लड किस में डाल देगा, राइट वेंट्रिकल में थ्रू ट्राइकस्पिड वेल्व, ठीक है। मीन राइट एट्रिया और राइट वेंट्रिकल के अंदर एक ओपनिंग होती है जो कि गार्डेड बाय वेल्व होती है, और वो वेल्व कौन से होते हैं, ट्राइकस्पिड होते हैं, ठीक है। इसी तरह अब जो हमारे पास left atrium में कौन सा ब्लड है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड है जो कि लंग्स से आया था। ये अब एट्रिया अपने पास नहीं रखेगा, बल्कि जो उस left atrium के नीचे लेफ्ट वेंट्रिकल है उसके अंदर डालेगा, ठीक है। ये क्या करेगा, pushes blood to the left ventricle through the tricuspid valve. इसके अंदर भी एक ओपनिंग होगी जिसको कौन गार्ड करेगा, बाइकस्पिड वेल्व गार्ड करेंगे। मीन लेफ्ट एट्रिया और लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर जो वेल्व होता है वो कौन सा होता है, बाइकस्पिड वेल्व। सो इसने right atrium ने राइट वेंट्रिकल में ब्लड डाल दिया, left atrium ने लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड डाल दिया। डिफरेंस क्या है, इसने वीनस ब्लड इसके अंदर डाला है, इसने ऑक्सीजनेटेड ब्लड इसके अंदर डाला है, ठीक है। सो नेक्स्ट पॉइंट क्या है, forms right border, part of sternocostal surface and small part of base of heart. हमारे पास हार्ट एक कोनिकल ऑर्गन है, उसकी बेस ऊपर होती है इस तरह से ना हार्ट हमारे पास। सो ऊपर क्या है, उसकी बेस है, नीचे क्या है, इसकी अपेक्स है। सो हमारे पास एट्रिया ऊपर होते हैं और वेंट्रिकल नीचे। सो right atrium यहाँ करके आ रहा है हमारे पास, ठीक है। सो ये क्या करता है, राइट साइड पे है इसलिए राइट बॉर्डर में तो आएगा ही, उसके अलावा इंटीरियरली है तो स्टर्नोकोस्टल सरफेस उसमें भी आएगा।
उसके अलावा small part of base of heart, जो हार्ट की बेस है उसके अंदर भी right atrium कंट्रीब्यूट करता है। अब हम देख लेते हैं left atrium को। ये क्या करता है? It forms major part of base of heart. So ये जो बचा पार्ट बेस का होता है, ज़्यादा पार्ट left atrium बनाता है, ठीक है। इसमें क्या था? स्मॉल पार्ट, ठीक है, small part of right atrium forms base of heart, but the major portion of the left atrium forms the base of heart. जो हार्ट की बेस का ज़्यादा पार्ट है वो कौन सा एट्रियम बनाता है? Left atrium. ये बात कंफर्म है कि जो, अ, हमारे पास हार्ट की बेस है वो बनती दोनों एट्रिया से है, ठीक है, क्योंकि एट्रियम ऊपर होते हैं और बेस भी हार्ट की ऊपर होती है। नेक्स्ट हमारे पास क्या है? It enlarged in tricuspid stenosis. ये कंडीशन है हमारे पास जिसमें right atrium इनलार्ज हो जाता है, उस कंडीशन को बोलते हैं ट्राइकस्पिड स्टीनोसिस। और हमारे पास left atrium कब इनलार्ज होता है? It enlarge in the mitral stenosis. Mitral stenosis भी एक, अ, हमारे पास क्लिनिकल कंडीशन है, उसमें क्या होता है, हमारे पास left atrium इनलार्ज हो जाता है। ये कुछ पॉइंट्स हैं जो डिफर करते हैं right atrium और, अ, left atrium को। If you understand this video so please like, share and subscribe the channel. Thanks for watching.